नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूं Weekly current affairs 14 जून से 20 जून के बीच। इस Current affairs के अंदर हम लोग बहुत ही शानदार क्वेश्चन करने वाले हैं और आज का सेशन आपके लिए बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है। ये आज के 25 क्वेश्चन सिर्फ क्वेश्चन ही नहीं है, इसके साथ बहुत ही शानदार एक्सप्लेनेशन मिलेगा आपको। बस आप बिल्कुल इस वीडियो को पूरे एंड तक देखना ताकि आपको कोई भी पॉइंट स्किप ना हो और आपको सारी क्वेश्चंस की एक बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाए। जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो बिना समय बर्बाद किए हुए चलते हैं अपने इस Weekly current affairs की तरफ। सबसे पहला क्वेश्चन आता है, which of the one of the following become the world's first mask free country? किस कंट्री को फर्स्ट मास्क फ्री कंट्री बनाया गया कोरोना पीरियड में? आंसर क्या है? इज इजराइल। किसको बनाया गया? इजराइल को। अब हम जानते हैं थोड़ा बहुत इजराइल के बारे में। इजराइल की कैपिटल क्या है? जेरूसलम। इजराइल की करेंसी क्या है? इजरायली सेकेल। क्या है? इजरायली सेकेल। अब बात करते हैं इस समय करंटली पीएम कौन है? निफ्ताली बेनेट। कौन है पीएम? निफ्ताली बेनेट। इससे पहले कौन थे पीएम? इससे पहले थे कौन थे? नेतन्याहू। कौन थे पीएम इससे पहले? नेतन्याहू। ठीक है, capital Jerusalem, currency shekels, PM Naftali Bennett. किस पार्टी से हैं? यामिना पार्टी से। किस पार्टी से? यामिना पार्टी से। वहां की लेजिस्लेटिव को क्या बोलते हैं? क्नेसेट। क्या बोलते हैं? क्नेसेट। और इंडिया की लेजिस्लेटिव बॉडी को पार्लियामेंट। क्या बोलते हैं? पार्लियामेंट। अब आपको ये देखना है, पहले तो आप ये समझिए इजराइल की लोकेशन कहां पर है। ये रहा आपका इजराइल, ये जो येलो येलो पार्ट है ये है आपका इजराइल। और ये जो बीच में ग्रे पार्ट दे रखा है ये क्या है? पैलेस्टीन। और एक आप इस साइड में देख रहे होंगे बिल्कुल कॉर्नर में, ये है पैलेस्टीन की गाजा स्ट्रिप। क्या है? गाजा स्ट्रिप, जिसके बीच में लड़ाई चल रही है। इस तरफ मेडिटेरेनियन सी आ जाता है। कौन कौन से कंट्रीज से घिरा हुआ है इजराइल? तो देखिए इधर है लेबनान, सीरिया, जॉर्डन, और इधर से ये क्या आ जाता है? इजिप्ट। इजिप्ट की बाउंड्री ये रही। ठीक है, तो आप देखेंगे कितने, 1 2 3 4 कंट्रियों से इजराइल घिरा हुआ है। और पांचवा कौन सा कौन सा आता है? पैलेस्टीन, जो उसके अंदर ही बन जाता है। तो इस तरीके से आपने ये कुछ सारा कुछ इसमें लर्न किया। चलते हैं next question. Ukhnaa Khurelsukh, Ukhnaa Khurelsukh has become the president of which country? किस कंट्री के प्रेसिडेंट बने हैं? वो बने हैं मंगोलिया के। मंगोलिया कहां है मैप में? मंगोलिया है चाइना के ऊपर, ये रहा। उसके ऊपर क्या है? रशिया है। ठीक है, मंगोलिया की कैपिटल क्या है? उलानबतार, उलानबतार। और वहां की करेंसी क्या है? वहां की करेंसी है टोगरोक, मंगोलियन टोगरोक। हम आपको Current affairs के साथ जीके भी प्रिपेयर करा रहे हैं ताकि आपको जनरल अवेयरनेस के जो जनरल अवेयरनेस में जो क्वेश्चंस आते हैं वो आप बहुत इजीली सॉल्व कर सकें।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, Which country is holding the presidency of G seven? अब हमें जी सेवन के बारे में बहुत कुछ याद करने की चीज होती है। सब फर्स्ट ऑफ ऑल जो सात कंट्रीज हैं वो लोगों को जनरली याद नहीं होते हैं। मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको उसको याद करने की एक ट्रिक बताऊंगा किस तरीके से हम उसको याद कर सकते हैं। तो पहले इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, किस कंट्री ने होल्ड करी प्रेसिडेंसी जी सेवन की? वो होल्ड करी है यूके ने, ठीक है ना। ये है उसके सेवन कंट्रीज। कैसे याद करने हैं अभी हम थोड़ी देर में सीखेंगे। अब थोड़ा सा जी सेवन के बारे में समझ लेते हैं। जी सेवन जो है ये कौन सी मीटिंग है? फोर्टी सेवेंथ मीटिंग है। अर्लियर जी सेवन के अंदर रशिया भी हुआ करता था, जिसने 1997 में तो ज्वाइन किया, बट उसको सस्पेंड कब कर दिया गया? 2014 के अंदर। किस वजह से? यूक्रेन क्राइसिस की वजह से। यूक्रेन क्राइसिस की वजह से रशिया को एक्सपेल कर दिया गया कब? 2014 के अंदर। इस बार का जो जी सेवन है उसमें उन्होंने क्या दिया है? कार्बिस वे डिक्लेरेशन। ये क्या कार्बिस वे इस जगह का नाम है, वहां पे डिक्लेरेशन जो दी गई है वो किसमें है? जी सेवन में। एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा कार्बिस वे डिक्लेरेशन किस समिट के अंदर दी गई थी, तो आपको आंसर क्या करना है? जी सेवन के अंदर दी गई थी। आप इस क्वेश्चन को स्टार मार्क कर लीजिए, डबल स्टार। ये इंपॉर्टेंट आपको किसी ना किसी एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। ये जो जी सेवन ने स्टार्ट किया build back better world is a initiative against one belt one road initiative. ये किसका वन बेल्ट वन? ये है चाइना का। चाइना को कंपटीशन देने के लिए एक इन्होंने क्या स्टार्ट किया, इन्होंने स्टार्ट किया बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड। ये एक ऑर्गेनाइजेशन रहेगी जो belt one belt one road one belt initiative को वो करेगी, अगेंस्ट रहेगी उसके, उसको टक्कर देगी। तो चलिए तरीका देखते हैं किस तरीके से हम याद करेंगे जी सेवन की कंट्रीज। आपको सिंपली मैप में समझना है क्या कंट्री कौन है, एक, दूसरा यूनाइटेड स्टेट। अगर आपको वर्ल्ड मैप थोड़ा सा भी ढंग से भी हल्का सा भी पता है ना, आप इस क्वेश्चन को, इन कंट्रीज को बहुत इजीली याद करेंगे। कनाडा यूएसए एक साथ है तो हमने एक साथ कर दिया। उसके बाद ये रहा आपका यूके तीन नंबर, और ये रहा आपका उसके साथ फ्रांस चार नंबर, बिल्कुल साथ में यूके के साथ हम एक जनरली या फ्रांस को काउंट करते हैं। ऐसे याद रखना है कि वर्ल्ड वॉर के अंदर क्या हुआ था, जर्मनी और इटली थे, मुसोलिनी और हिटलर। तो ये रहा मुसोलिनी, वो हिटलर, और यहाँ क्या है, ये रहा आपका मुसोलिनी। तो कितना हो गया, one two three four five six. और जापान कहाँ गया, ये रहा आपका सेवन जापान। तो मतलब आप क्या करेंगे, दो इधर, चार इधर, एक इधर, ठीक है ना। यूके और फ्रांस, जर्मनी और इटली, कनाडा और यूएसए इधर जापान। इस तरीके से आप याद करेंगे तो आपको बहुत इजीली चीजें याद हो जाएंगी। जब जी एट था तब ये रशिया भी उसके साथ हुआ करता था, ठीक है। तो बिना समय बर्बाद करे आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जरदालू मैंगो। पेपर में क्वेश्चन आएगा, टिक कर लीजिए, डबल स्टार। क्या बोलेगा, जरदालू मैंगो किस एरिया का या किस स्टेट का जीआई टैग है? तो किस स्टेट का है, वो है बिहार का।
सबसे पहला जो इसका लॉट गया था वो कहां से गया था? वो भागलपुर से लंदन की ओर इसका लॉट गया था। जीआई टैग जरदालू मैंगो कहां का? बिहार का। ये चीज आपको याद रखनी है। हम आपके लिए पिक्चर्स लगा देते हैं ताकि आपको एक पिक्चराइज की तरह आपको वो चीजें बहुत इजीली याद हो जाएं। जिन जिन क्वेश्चंस के ऊपर मैं डबल स्टार मार्क लगवा रहा हूं वो क्वेश्चन आपको नोट डाउन करने हैं और आप उनको आगे के एग्जाम्स में बहुत ही जल्द देखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है new brand ambassador of my lab discovery solution. आप ये सोच रहे हैं किसी प्राइवेट कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर को हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में क्यों इंक्लूड किया है? वो सिर्फ इसीलिए इंक्लूड किया है क्योंकि माई लैब डिस्कवरी जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो ये कंपनी है, इसने first self testing kit self testing kit launch करी थी for what? For COVID nineteen patients ना। तो घर पर अगर किसी को टेस्ट करना था, जैसे प्रेगनेंसी किट टाइप की किट्स आती हैं, उसी टाइप की उन्होंने एक किट लॉन्च करी थी, जिसकी वजह से ये कंपनी बहुत ज्यादा फेमस हुई थी। तो इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है? अक्षय कुमार है। आपने ये वाला एड भी काफी बार देखा होगा। ये एक उनकी सेल्फ टेस्टिंग किट है, रैपिड एंटीजन टेस्ट किट है, कोवी सेल्फ के नाम से जानी जाती है। तो इस वजह से हमने इस क्वेश्चन को इसमें इंक्लूड किया है। क्वेश्चन पूछा गया who won the French Open title 2021। Papers में, बहुत पेपर्स में आपने क्वेश्चन देखा होगा, स्पोर्ट्स सेक्शन में क्वेश्चंस आते हैं कि फ्रेंच टाइटल किसने जीता, ऑस्ट्रेलियन टाइटल किसने जीता, ठीक है ना, यूएसए टाइटल किसने जीता। तो आपको ये हर साल के जो टाइटल्स होते हैं आपको याद करने पड़ेंगे ताकि आप पेपर में क्वेश्चन सॉल्व कर सकें। इस क्वेश्चन के अंदर क्या है? नवाज जोकोविच। अब थोड़ा सा इन टाइटल्स के बारे में देख लेते हैं। इन टाइटल्स का एक मंथ फिक्स है ऑलमोस्ट कि इस मंथ में पर्टिकुलर ये ये टाइटल खेले जाएंगे। जैसे जो ऑस्ट्रेलियन ओपन है वो जनरली जनवरी के अंदर खेला जाता है। जो रोनाल्ड गैरोस टाइटल है वो मई और जून के अंदर खेला जाता है। इसी टाइटल को हम फ्रेंच टाइटल भी बोलते हैं, फ्रेंच ओपन टाइटल, जिसको भी नोवाक जोकोविच ने जीता है। विंबलडन जो है वो कहाँ खेला है, वो कब है? जून से जुलाई के बीच में। यूएस ओपन अगस्त से सितंबर। अब कभी कभी कुछ पर्टिकुलर एग्जाम्स के अंदर से स्टेट पीसीएस हो गए या आरओ एआरओ हो गया या कुछ ऐसे एग्जाम्स हो गए जिसमें बहुत ज्यादा टिपिकल करंट अफेयर्स में वो डीप जाना चाहे तो वहां पर आपसे पूछ सकते हैं कि पर्टिकुलर जो टाइटल है वो कब से स्टैब्लिश हुआ है और कब से खेला जाता है। तो आप याद करेंगे ऑस्ट्रेलियन सबसे नया है जो 1905 से खेला जाता है, बाकी सारे बिफोर नाइनटीज हैं, नाइनटीज हैं। क्या है? फ्रेंच अठारह सौ इक्यानवे में है, ये 1877 में, ये अठारह सौ इक्यासी में। तो इन सब में आप देखेंगे कैसे याद करेंगे, विंबलडन सबसे ओल्ड है, ये सबसे न्यू है, ठीक है ना। ये 81 और इसमें कितना का डिफरेंस है? इसमें 10 इयर्स का डिफरेंस है। तब कहने फ्रांस और यूएसए में कितना डिफरेंस है? फ्रांस और यूएसए में 10 इयर्स का डिफरेंस है, तो ये 1881 है, तो ये आपको याद हो जाएगा कितना, 1891 आपको वैसे ही याद हो जाएगा। और सबसे नया और सबसे पुराना तो आपको याद इजीली हो ही जाना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इंडिया का forex reserve dollar six hundred billion cross कर चुका है।
इसके हिसाब से इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व की ऑल ओवर वर्ल्ड क्या रैंकिंग है? क्वेश्चन पूछ रहा है कि जब इंडिया ने six hundred dollar billion reserve cross कर लिया तो उसकी ऑल ओवर वर्ल्ड में क्या रैंकिंग है? तो उसकी रैंकिंग हो गई है अब फोर्थ। ये पुराना है डेटा, इसके हिसाब से पहले इंडिया की रैंकिंग कहां थी? इंडिया की रैंकिंग थी एट्थ नंबर पर, जब उसके पास 473 डॉलर बिलियन थे। बट अब कहां आ गए? अब इंडिया यहां से घूम के इसके ऊपर चला गया, यहां पर आ गया 600 डॉलर बिलियन इसके पास फॉरेक्स रिजर्व है। इससे ऊपर बस तीन कंट्री, चाइना, जापान और स्विट्जरलैंड। चाइना, जापान और स्विट्जरलैंड आपको याद रखना है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपको वन स्टार मार्क करेंगे। अगला क्वेश्चन पूछता है, नमस्ते योगा ऐप है वो किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? योग से रिलेटेड है तो किसने लॉन्च किया? ये लॉन्च किया है आयुष ने। प्रेजेंट में मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है आयुष मिनिस्ट्री के? श्रीपद येसो नाइक। कौन है? श्रीपद येसो नाइक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है, ये जो पर्सनालिटी है सूरज सिंह माथुर किस खेल से रिलेटेड है? इनके भी हाल फिलहाल में मृत्यु हुई है। किस खेल से रिलेटेड? ये है एक एथलीट जो एक स्पोर्ट्समैन है। क्यों है, क्या, किस लिए फेमस थे? क्योंकि ये फर्स्ट ओलंपिक ओलंपियन थे फ्रॉम इंडिपेंडेंट इंडिया। आप इस क्वेश्चन को भी स्टार मार्क कर लीजिए। पर्सनालिटीज में भी आपको ये चीज देखनी है कि कौन सी पर्सनालिटी आपके एग्जाम के लायक है और कौन सी एग्जाम में आने के चांसेस ज्यादा होते हैं, क्योंकि ये फर्स्ट ओलंपियन थे तो ऑब्वियसली ये थोड़े से रिनाउंड हो जाएंगे। क्या थे ये? मैराथन रनर थे। कब पार्ट लिया था? 1952 के अंदर ओलंपिक में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। अगला क्वेश्चन पूछता है कि आरबीआई ने अभी एटीएम कैश विड्रॉल के जो नए रूल बनाए हैं उसमें कुछ नए चार्जेस कर दिए हैं, जिसके अकॉर्डिंग अगर आपकी ट्रांजैक्शन लिमिट के ऊपर यदि आप एटीएम से कैश निकालते हैं तो क्या चार्जेस रहेंगे? तो उसके चार्जेस रहेंगे रुपीज ट्वेंटी वन, ठीक है। पांच ट्रांजैक्शंस तक आपके लिए फ्री है, फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल। नॉन फाइनेंशियल में क्या जाता है, लोग जा जाके मिनी स्टेटमेंट निकालते हैं, है ना, ये नॉन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में। फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन क्या है? कैश निकालना, कैश विड्रॉल करना, ठीक है ना, ट्रांसफर करना, ये टाइप की क्या है ट्रांजेक्शन, ये सारी फाइनेंशियल में आती है। नॉन फाइनेंशियल मिनी स्टेटमेंट निकाल रहे हैं, कुछ मोबाइल नंबर चेंज कर रहे हैं, उस टाइप की जो भी ट्रांजेक्शन है वो सारी इसके अंदर काउंट हो जाती हैं। अगला क्वेश्चन पूछता है, what is the theme of World Day against the child labour 2021? क्या है थीम इसकी? है act now end child labour, act now end child labour. कब मनाया जाता है ये? ये मनाया जाता है ट्वेल्थ जून को, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट है, आपको इसको याद रखना है। जनरली डेज एंड उसकी थीम एग्जाम्स में पूछी जाती है। एक क्वेश्चन आता है, जैसे मैं आपसे पूछूं, अगर इसको हम थोड़ा डिटेल में जाएं कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कौन कौन से आर्टिकल्स हैं जो चाइल्ड लेबर और ह्यूमन ट्रैफिकिंग को प्रोहिबिट करते हैं, तो आप देखेंगे आर्टिकल 23 जो है वो क्या करता है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग को, ह्यूमन ट्रैफिकिंग और जो फोर्स लेबर है उसको प्रोहिबिट करता है, ठीक है ना। और जो आर्टिकल 24 है वो क्या प्रोहिबिट करता है? वो चिल्ड्रंस को प्रोहिबिट करता है to work in factories below 14 years, ठीक है ना। तो आपको ये चीजें भी याद रखनी है, एग्जाम में जनरली कभी-कभी ये चीजें पूछ लेता है। इसीलिए तो हमारी हम Current affairs को बोलते हैं कि हमारे Current affairs जो हैं वो आपको एक डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन देंगे, जो आपका 360 डिग्री आपको नॉलेज प्रोवाइड करेंगे कि एक पर्टिकुलर टॉपिक से क्या तरीके के क्वेश्चंस बन सकते हैं। आपको वीडियो हमेशा एंड तक देखना है ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन का कोई भी पॉइंट मिस ना हो जाए। Next question, Shri Radha Roman, Radha Mohan ji जो रिसेंटली पास हुए, जो पद्मश्री अवार्डी थे, वो किस फील्ड से रिलेटेड हैं? ये है एनवायरमेंटलिस्ट थे। इनको पद्मश्री किस लिए मिला? इनको पद्मश्री मिला था 2020 के अंदर, किस लिए? For their contribution against in agriculture sector. तो राधा मोहन जी को एंड इनकी डॉटर सबरामती को ये पद्मश्री अवार्ड दिया गया था for contribution in agriculture sector. इसी लाइन में एक अगला क्वेश्चन आता है कि Siddhalinga has passed away recently, he is renowned, क्या थे ये? एक रिनाउंड पोइट थे। क्या थे? पोइट। इनके बारे में इनको दलित कवि के नाम से भी जाना जाता है। किस, ये दलित कवि कहाँ? ये कन्नड़ा लैंग्वेज के थे। कन्नड़ा लैंग्वेज, कन्नड़ा लैंग्वेज कहाँ है? Bangalore, Karnataka. He launch the Dalit Bandhav literature, literary movement. इन्होंने इस मूवमेंट को स्टार्ट किया था। और ये दलित संघर्ष समिति जो थी बेंगलोर के अंदर, कर्नाटका के अंदर, उसके अंदर जो स्टेट, स्टेट कौन सा है? कर्नाटका। कर्नाटका के अंदर दलित संघर्ष समिति को के one of the founder member थे, इस वजह से ये काफी रिनाउंड हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन पूछता है, गवर्नमेंट ऑफ नाइजीरिया ने एक साइट साइट को ज्वाइन किया है, माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है, उस साइट का नाम कू है। ये जो साइट है इसको किस कंट्री ने डेवलप किया है? किसने किया है? खुश हो जाइए आप, ये किसने लॉन्च किया? ये किया है इंडिया ने। किसने डेवलप किया? इंडिया ने। इसके बारे में थोड़ा सा समझते हैं। जो ये कू है वो एक इंडियन माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है, जैसे आपका फेसबुक, ट्विटर वगैरह है, उस तरीके की एक सोशल नेटवर्किंग साइट है। इस साइट को सबसे पहले किस लैंग्वेज में लॉन्च किया था? इसको किया था कन्नड़ लैंग्वेज में। किसमें किया था? आपको ये चीजें याद करनी है कि फर्स्टली ये जो ऐप है वो किस लैंग्वेज में आया था? ये आया था कन्नड़ लैंग्वेज में। उसके बाद करंटली ये हिंदी, इंग्लिश, तमिल, तेलुगु और मराठी में अवेलेबल है। Tree authority to protect the heritage tree initiative, ट्री अथॉरिटी किस स्टेट के अंदर अभी बनाई गई है? ये बनाई गई है महाराष्ट्र के अंदर। ये जो ट्री अथॉरिटी है ये क्या काम करेगी? ये जो भी ट्री से रिलेटेड वर्क होंगे उसको देखेगी। जब से ऑक्सीजन की क्राइसिस हुई है, अलग अलग स्टेट्स ने अपने अपने लेवल पर वनों को बढ़ाना, फॉरेस्ट का लेवल इंक्रीज करना, पेड़ लगाना, इस तरीके के बहुत सारी मुहिम स्टार्ट करी है। उसी लाइन में महाराष्ट्र सरकार ने ट्री अथॉरिटी बना दी है। इसमें एक टर्म और यूज होता है हेरिटेज ट्री। हेरिटेज ट्री क्या है? हेरिटेज ट्री वो ट्रीज हैं जो 50 साल और उससे ऊपर की एज के ट्रीज हैं, उस प्रकार के ट्रीज हैं। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं, हरियाणा स्टेट ने एक स्कीम लॉन्च करी है जिसके अंतर्गत वो जो 15 इयर्स से ऊपर के ट्रीज हैं उनकी मेंटेनेंस के लिए एक स्टाइफंड या एक पेंशन देगी। उस पेंशन का अमाउंट क्या है और उस स्कीम का नाम क्या है? पेंशन का अमाउंट एंड स्कीम का नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। क्या हरियाणा स्टेट ने एक 75 साल के ऊपर के ट्रीज के लिए एक स्कीम तैयार करी है, जो पेंशन स्कीम है उसमें पेंशन का अमाउंट बताना है जो ईयरली दिया जाएगा उसकी मेंटेनेंस के लिए, और उस स्कीम का नाम क्या है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। फॉर योर रेफरेंस, हमने अपनी प्रीवियस वीडियोस में Daily current affairs की वीडियो में इस क्वेश्चन को कवर किया हुआ है, आप वहां से भी देख के इसका आंसर बता सकते हैं और या फिर आप गूगल करें। चलते हैं अगला क्वेश्चन, प्रबंधन जो ये पोर्टल है ये किस मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? ये लॉन्च है एजुकेशन मिनिस्ट्री के द्वारा। इसके अंदर क्या है, इस प्रबंधन मिनिस्ट्री में प्रबंधन से आप समझ सकते हैं क्या ये बेसिकली मैनेजमेंट की बात कर रहा है। क्या मैनेजमेंट करेगा ये? जो बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं, जो बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं उनका एक डेटा तैयार करेगा और उस डेटा के बेसिस पे किन रीजंस की वजह से वो आउट ऑफ स्कूल है उनको अंडरस्टैंड करते हुए एक ऐसा मॉड्यूल तैयार करेगा, एक ऐसे मॉडल तैयार करेगा कि उनको एक फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जा सके और एक डिस्टेंस लर्निंग मॉड्यूल भी उनको प्रोवाइड किया जा सके, ताकि वो अगर स्कूल नहीं जा सकते हैं तो घर से ही वो अपना प्रिपरेशन को कर सकें। अगला इंपॉर्टेंट फेस्टिवल आता है राजा प्रभा फेस्टिवल, किस स्टेट से रिलेटेड है? ये है उड़ीसा से रिलेटेड, ठीक है। अब इसके बारे में समझते हैं कि ये है क्या। एक्चुअल में जो ये राजा राजा प्रभा ये है, ये तीन दिन का एक फेस्टिवल मनाया जाता है और जो ये फेस्टिवल मनाया जाता है ये मिथुन संक्रांति के टाइम पर मनाया जाता है। ये फेस्टिवल का इंपॉर्टेंस क्या है? ये फेस्टिवल एक तो अर्थ की वुमेनहुड को ट्राइब्यूट पे करने के लिए किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है। दूसरा, ये जो वुमेनहुड है उसमें जो उसकी मेंस्ट्रुएशन साइकिल है उसको ट्राइब्यूट करता है, ठीक है ना। तो उसको सेलिब्रेट करने के लिए ये एक फेस्टिवल उड़ीसा में मनाया जाता है जिसको हम राजा प्रभा फेस्टिवल बोलते हैं। एक क्वेश्चन आता है कि किस सोशल मीडिया साइट ने, ये सोशल मीडिया साइट है, लॉन्च किया report report it on don't share it, ये लॉन्च किया किसने? फेसबुक ने, to report child abuse content on its platform, ठीक है ना। इससे पहले नेहा धूपिया ने, नेहा धूपिया ने एक मुहिम लॉन्च करी थी इंस्टाग्राम के अंदर। आपको ये क्वेश्चन, ये तो मतलब ऐसे क्वेश्चन है जो आपको एग्जाम में 110% मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है ना। तो क्या ये जो, ये जो है report it and don't share it, ये किसने लॉन्च करी? ये तो पहले फेसबुक ने लॉन्च करी, इतना समझ में आ गया। किस लिए है? To prevent the online child abuse, ठीक है। इसको एंडोर्स कौन कर रहा है? नेहा धूपिया कर रही है। अब यहां पर हमारा काम नहीं खत्म होता, इसके बाद क्या काम, नेहा धूपिया ने एक ये भी मुहिम स्टार्ट करी थी, freedom to feed on Instagram, ठीक है ना। अब फ्रीडम टू फीड है तो आप इस शब्द से ही समझ रहे होंगे, स्वतंत्रता फीड कराने की, फीड क्या कराने के लिए, ब्रेस्ट फीडिंग की बात कर रही है ये। तो इन्होंने जो लॉन्च करी थी ब्रेस्ट फीडिंग, ब्रेस्ट फीडिंग क्या, जो मां अपने बच्चे को दूध पिलाती है, ब्रेस्ट फीडिंग को मतलब free, freely women breast feeding कर सके, उसके लिए एक मुहिम स्टार्ट करी थी इंस्टाग्राम के ऊपर, तो जिसकी वो ब्रांड एम्बेसडर हो गई। और क्या, reported and don't share it की भी, को भी एंडोर्स करने वाली एक्टर जो है वो कौन सी है? नेहा धूपिया। तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा किसी भी फॉर्म में कि ये वाला फ्रीडम टू फीड है ये किस प्लेटफॉर्म पे बनाया गया है, तो आप कह देंगे ये इंस्टाग्राम पे बनाया गया। Reported and don't share it किस पर है? ये भैया फेसबुक पर है। किस लिए है? टू प्रोटेक्ट चाइल्ड अब्यूज है। और जो ये फ्रीडम टू फीड है ये किस लिए है? To empower the women so that they can freely do a breast feeding, ठीक है ना। अब जनरली कभी ये, ये लाइन नहीं पूछी जाती, बट इन केस पूछ ली जाती, फिर भी हमने आपकी इंफॉर्मेशन के लिए लिख दिया गया है कि आरम इंडिया इनिशिएटिव और साइबर पीस फाउंडेशन और अर्पण के साथ इन्होंने इन पार्टनरशिप की है, किसने? फेसबुक ने, टू लॉन्च दिस इनिशिएटिव, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है डीप ओशन मिशन, जो भी union ministry of earth science ने स्टार्ट किया है। पहले तो इसमें ये, ये क्या है और इसके मिनिस्ट्री के मिनिस्टर कौन है? वो है डॉक्टर हर्षवर्धन। और इसके अंदर क्या है डीप ओशन में, आप इस वीडियो को पॉज करके यहां पर इसके बारे में पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। तो चलते हैं, टाइम यहां ज्यादा बर्बाद नहीं करेंगे। किस विच स्टेट, किस स्टेट ने accelerated programme called rev up start किया है? पहली बात तो रेव अप क्या है? Rev up artificial intelligence, artificial intelligence से रिलेटेड, से रिलेटेड कोई आ, एक प्रोग्राम है। तो किसने स्टार्ट किया? ये स्टार्ट किया तेलंगाना गवर्नमेंट ने, ठीक है ना। तेलंगाना गवर्नमेंट लॉन्च ये रेव अप प्रोग्राम। ये क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड जितने भी स्टार्टअप्स हैं उनको बूस्टअप करने के लिए किया है। किस कंपनी के साथ मिलकर किया है? ये किया है नास्कॉम कंपनी के साथ मिलके। आप इसको पढ़ सकते हैं डिटेल में, वीडियो पॉज करके। अगला क्वेश्चन पूछता है who among the following has been appointed as a new chairman of Microsoft. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो वो है सत्य नडेला, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है, government launches which project to supply to increase the supply of medical oxygen. Bharat सरकार ने ऐसा कौन सा प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जिससे मेडिकल सप्लाई को बढ़ाया जा सके? तो आपको एग्जाम में क्या करेगा, अलग अलग टाइप के ऑप्शंस दे देगा। तो इसका आंसर आप क्या टिक करेंगे, आप टिक करेंगे प्रोजेक्ट O2 फॉर इंडिया। इसके अंदर बेसिकली क्या है, जो प्रोजेक्ट O2 है वो डिमांड को, जो मेडिकल सप्लाई में ऑक्सीजन की डिमांड है उसको कैटर करेगा। ये एक नई पॉलिसी गवर्नमेंट लेके आई है। जनरली राजनाथ सिंह क्या है, डिफेंस मिनिस्टर है, ठीक है। पहली चीज तो अभी याद रखो क्या है, डिफेंस मिनिस्टर। इस पॉलिसी के अंदर क्या है, पहले ये कहता है कि archiving, declassification and compilation और publication of war and operation history. मतलब कोई भी वॉर होती है, कोई भी ऐसा आपने देखा होगा एनआईए हो गई, सीबीआई हो गई, या रॉ एजेंसी हो गई, इंटेलिजेंस एजेंसी, इंटेलिजेंस ब्यूरो वाली एजेंसीज हो गई, ये क्या कुछ अपने ऑपरेशंस कवर करती हैं और भी चीजें करती हैं जिनको कभी भी पब्लिक डोमेन में नहीं लाया जा सक नहीं लाया जाता है। पर अब डिफेंस मिनिस्ट्री ने एक ऐसी पॉलिसी लॉन्च कर दी है कि इसके द्वारा बोला गया है कि जो भी ऐसे ऑपरेशंस हैं या वॉर वाली चीजें हैं, ये अगर 25 साल से ऊपर की हो जाएंगी, मतलब ये अगर पुरानी हो जाएंगी तो एक 25 साल क्या कर दिया, इसकी एक टाइम लिमिट कर दिया कि 25 साल से ऊपर की अगर चीजें होंगी तो आराम से पब्लिक डोमेन में वो चीजें लाई जा सकती हैं। तो जैसे आजकल आप देख रहे होंगे वेब सीरीज चालू हुई है, फैमिली मैन 2 वेब सीरीज है या स्पेशल ऑप्स है हॉटस्टार वगैरह के ऊपर। तो ये जो वेब सीरीज है, मूवीज है, ये क्या आपको और बहुत अच्छी जो रियल लाइफ स्टोरीज होंगी वो आपको देखने को बहुत जल्दी ही मिलेंगी। क्यों? क्योंकि अब ये सारे ऑपरेशंस वगैरह जितनी भी चीजें हैं, वॉर रिलेटेड चीजें हैं, सारी पब्लिक डोमेन में आ जाया करेंगी। कब? उनके होने के 25 साल के बाद। ठीक है, ये मिस्टर हैं, इनको वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर क्या अपॉइंट किया गया है? इंडिया परमानेंट मिशन पर अपॉइंट किया गया, काउंसलर अपॉइंट किया गया। इनका नाम क्या है? इनका नाम है आशीष चंदोरकर। अब ये क्वेश्चन आता है, which organisation has plan to launch world first wooden satellite. ये इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है? क्योंकि ये वुडन सैटेलाइट है। क्या है? वुडन सैटेलाइट। किसने किया? यूरोप स्पेस एजेंसी ने। ये कहां से लॉन्च किया जाएगा? ये लॉन्च किया जाएगा न्यूजीलैंड से। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। तो अब तक आपने देखा, मैं हमने आपके साथ बहुत अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करे। अगर आपको ये पूरा वीडियो पसंद आया हो, आपको अच्छा लगा हो, आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और हमारे चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमें सपोर्ट मिलता रहे। ओके, चलिए मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.